दोस्तों लवली इनु कोईन के बारे में जो भी नूजिस है सभी यहांपर कवर करने वाले हैं जहांपर सबसे पहली इनकी नूज थी कि इन्होंने 99.9% को यहांपर बर्न कर दिया है और 30 जुलाई को 5 बड़े एक्चेंज पर लिश्ट होने वाला है जहांपर सबसे बड़े एक्चेंज में नाम आता है होट बिट का और ला टोकन का और तीन इन्होंने जो एक्चेंज थे वो यहांपर सर्प्राइज रखे हैं इसके साथ ने बर्निंग का इन्होंने बीएस स्कैन के टोकन का यहांपर लिंक भी दे रखा है और लवली इनु का टार्गेट है आप इनके इस एक्षेंज लॉंच पेड़ पर भी लॉली इनु को खरीज सकते हैं जो कि एक बहुत बड़ी हमार सामने ओफिशिल न्यूज है इनोंने भी यही ट्वीट किया था कि फ्राइडे जुलाई 30 को यहां पर ले टोकन पर लवली इनु फाइनेंस यहां पर लिस्टिंग होने वाला है और बिट मार्ट एक्चेंज का नाम तो आपने सुना ही होगा जहां पर देख सकता है एक जो इनने सरप्राइज रखा था वो यहां पर हमने डूंड लिया है बिट मार्ट विल लिस्ट लवली इनु फाइनेंस लवली लवली स्पैस फाइनेंस ओन जुलाई 30 दा लवली और यूश्टि वाला इनका पैर सिलेक्ट किया गया है डिटेज यहां पर पूरा दिया गया है जहां पर लिखा गया है रहां देख सकते हैं 6 A.A.M. EDT टाइम जौन पर यहां पर साथ 30 को बिट मार्ट पर यहां अवेलबल हो जाएगा रहां पांच बड़े एक्शेंज पर अगर किसी भी कॉइन का लिस्टिंग होता है तो स्कै 99.99999% loss हो जाती है विकॉज जैसे मान लीजिए कोई भी कोई आज बाइनेंस पर आता है तो कभी उसके स्कैम की ख़बर सुनी है कभी भी नहीं ना क्यों क्यों क्योंकि जो टोकन होते हैं I think so वो बाइनस अपने पास होल्ड रखता है अगर मान लीजिए किसी भी एक परसनल अकाउंट में अगर होल्डर में वहाँ पर सभी टोकन पड़े रहते हैं और अगर वह उनको सैल कर देता है तो मार्केट गिर सकता है लेकिन अगर टोकन उस होल्डर से जो परसन है जो मेन ओनर है उसकी ओनर से उससे लेकर अगर बाइनस को धमा दी जाए जब तक यह है टो कि यहां पर नहीं सुनी है तो आपने सुनी होगी कि आपके पास यतनी भी पूंजी हो केवल एक कोईन पर कभी भी नहीं लगाएं क्या पता खुदा ना खास्ता हो दिन मार्कर नीचे रह जाई या फिर कुछ और समश्या आ जाई क्योंकि इन्होंने ऐरड्रॉप सेल्स का कहा था कि एरड्रॉप मिलने वाले हैं लेकिन वो एरड्रॉप में बहुत बड़ी यहां पर डिले चल रहा है का भी लेट हो रहा है उसी के वज़ए से यहां पर कुछ लोगों को दिक्कते सहन है करना बढ़ रहा है तो यहां पर मैं 30 जुलाई से पहले कुछ टोकन और खर जा उसके लांच पेड़ पर भी वैल्बल हो गया है तो यह थी हमारी लवली इन्हों के बारे में सारी से अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए सबस्क्राइब कीजिए जाहें जाब